नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं Binary Live Projects YouTube Channel और मैं हूँ विजय विश्वा आपका स्वागत करता हूँ तो दोस्तों आज मैं आया हूँ आपके कुछ सवालों का जवाब देने के लिए यह सीरीज हमने बनाई थी दिवाली के टाइम पे और आज भी इसके लिए कमेंट आते हैं कुछ लोगों को पता नहीं इसका वर यह डायमेंड कैप है भी यह इसी को कहते हैं डायमेंड कैप होता है यह इसका रेक्टिफायर बना करके यह से लगा करके उसको बंद कर देंगे पाउर सप्ला ही आपकी हो गई कुछ भी आपको इसमें पीए फीए फीएप लगाने ही जरूत नहीं है आप सोचते हैं कोई क्या बिना उसके काम हो जाएगा अब हम देखते हैं क्रेस्ट कैसे लगा है LED के अंदर में ठीक अभी LED वाला पार्ट देखते हैं किसी में एक आतमे रिजिस्टेंस लगा हुआ है इसी प्रकार से आपको भी लगाना है LED के पॉजिटिव टर्मिल पे अच्छा यहां पर हम लोगों ने 5 mm की आरबी और आरजी LED का इस्तमाल किया है और मैं आपको बता दूं कि जो यहां पर हम लोग यह रेजिस्टेंस लगा रहे हैं वह 1 km का रेजिस्टेंस है ध्यान दें 1 km जिस प्रकार से यह दिख रही है आपको लड़ी उस प्रकार से रेजिस्टेंस आते हैं बजार में ठीक है और इसके बाद में ये डायोड है, ये डायोड पी एंड जंक्शन नॉर्मल पी एंड जंक्शन डायोड है, इसके लिए अच्छा यहाँ पर देखिए आप ये diamond caps हैं, ठीक? अच्छा डायोड आपको कौन सा इस्तमाल करना है? डायोड आपको इस्तमाल करना है H.B. Company का, H.B. कुछ होगा अब यहां पर ہाराँ फक। यहां पर देख लेता है मैं लोग इसमें वायर में वह वी हम भाक रहने हैं जो आप देख देख हो कि यहां पर राइस्टेंस जो हे है डायो है LED है ओ सब्सक्राइब रहे, caps हैं, इस सारी चीज़े आपको अगर market में उपलब्द नहीं हो पा रही हैं, तो आप हमसे मंगवा सकते हैं, इसमें बेज जग आप हमसे मंगवा ये, quality आपको जो मैं दिखा रहा हूँ, वही quality आपको send करूँगा, वही बेजूँगा, courier के थुरूँ आपको माल पहु अब आगे हम pixel LED लाने वाले हैं, pixel LED देखिए किस प्रकार से रहती है, ये pixel LED का मैं आपको demo दे रहा हूँ, pixel LED क्या होता है, 12 color में चलती है, ठीक है, इसके अंदर में हम लोगों को controller power supply की जुरत पड़ती है, अच्छा यहां पर देखिए आप कितने सारे functions होते हैं, इसके अं function नहीं मिलता था, इसमें सारे function आपको मिलेंगे, ठीक है, ये सारा भी हमार पास उप्लब्द है, धन्यवाद, subscribe कीजिए, और इसके बाद bell icon को hit करना ना भूलें, धन्यवाद